Shree Shivay नमस्तुभ्यम। सावन का पवित्र महीना आने वाला है और गुरुजी ने पहले ही एक दिव्य उपाय बता दिया है जो आपको बड़ी आसानी से करना है। यह उपाय नहीं, एक तरह से चमत्कार है। सावन का महीना पावन है, पवित्र और भाग्य की रेखाओं को प्रबल करता है। 2024 में सावन का महीना 22 जुलाई 2024 से शुरू होकर 19 अगस्त 2024 पर समापन की ओर होगा। इस बार दुर्लभ सहयोग हो रहे हैं जो कि अपने आप में अद्भुत है। रोग, कष्ट, संकट, पीड़ा का निदान करने वाले हैं। इस वर्ष पांच कुल सावन के सोमवार रहेंगे। पहला सावन के सोमवार का जो व्रत होगा वह 22 जुलाई 2024 के दिन होगा। दूसरा सावन सोमवार व्रत 29 जुलाई 2024 को होगा। तीसरा सावन सोमवार व्रत 5 अगस्त 2024 को रहेगा। चौथा सावन का सोमवार 12 अगस्त 2024 के दिन रहेगा और पांचवा सावन का सोमवार जो कि अंतिम सोमवार के रूप में माना जाएगा सो, सोमवार का सावन के, तो वह 19 अगस्त 2024 के दिन रहेगा। भक्तजनों, मैंने स्क्रीन पर भी सभी चीज़ें दी हुई हैं। आप जानते होंगे सावन के महीने में समस्त सृष्टि का कार्यभार महादेव के हाथ में होता है। चातुर्मास कहा जाता है। इस दौरान श्री हरि विष्णु विशेष तौर पर निद्रा की अवस्था में चले जाते हैं और समस्त सृष्टि का संचालन मेरे भोले बाबा करते हैं। ऐसे में प्रत्येक भक्त जो उन्हें मना लेता है सावन में, वह जीवन में सब कुछ प्राप्त कर लेता है। जीवन में दुख, दरिद्रता, रोग, कर्ज, संकट, पीड़ा से आप जूझ रहे हैं तो जरूर से सावन सोमवार व्रत शुरू करें। कब कैसे करना है, किस तरह से करें, इसका वीडियो आप कहेंगे तो मैं ज़रूर से वीडियो अपलोड कर दूंगी। आप सभी को 2024 सावन सोमवार व्रत आवश्यक रूप से उठाने चाहिए इस बार। साथ के साथ आप सभी को उपाय भी करना है। यह कोई विशेष ऐसे उपाय नहीं है जिनमें बहुत अधिक तामझाम लगता है। बहुत सरल उपाय है जो गुरुजी ने हाल की ही कथा में बताया है और आप सभी को करना है। इन दिनों महादेव विशेष तौर पर प्रत्येक शिवलिंग में चमत्कारी स्वरूप में वास करते हैं, धरती पर विचरण करते हैं। पूरा ब्रह्मांड Shree Shivay नमस्तुभ्यम नमः शिवाय ओम महामंत्र के जाप से गूंज रहा होता है और प्रत्येक भक्त महादेव को रिझाने मनाने का भरपूर प्रयत्न करता है, जो कि भाग्य की रेखाओं को अद्भुत स्वरूप में प्रबल करते हैं। तो आप सभी को उपाय कैसे करना है ध्यान से सुनिए। जब सावन का प्रथम दिन रहेगा उस दिन से ही आप सभी 22 जुलाई से ही इस उपाय को शुरू कर सकते हैं निरंतर स्वरूप में, जितनी आपकी इच्छा है। चाहे तो सिर्फ एक दिन विश्वास से कर सकते हैं, चाहे तो आप साधारण सरल तरीके से, नियमबद्ध तरीके से कर सकते हैं। हालांकि गुरुजी प्रदीप मिश्रा जी की पिछले साल की भी कई वीडियोस हैं जिसमें उन्होंने स्पष्ट स्वरूप पर सावन सोमवार के उपाय बतलाए गए हैं। धीरे धीरे इसका वीडियो भी आप सभी तक प्रसारित होगा। परंतु जो आजकल गुरुजी ने उपाय बताया है, अगर इसे सावन के महीने में कर लेते हैं तो आपके भाग्य की रेखाएं प्रबल हो ही जाती हैं। तो दो उपाय हैं। प्रथम वाला उपाय बताने जा रही हूँ, ध्यान से सुने। यह उपाय सभी मनोकामना की सिद्धि के लिए और सभी व्यक्ति, छोटे बच्चे से लेकर बड़े बूढ़े सभी कर सकते हैं और सभी तरह की कामनाओं के लिए घर के मंदिर में या महादेव के मंदिर में करें, इच्छा आपकी है।
आप सभी को इसके लिए एक जल का लोटा लेना है। मेरे महादेव को महल दुमहला नहीं चाहिए, मेरे महादेव को विशेष छप्पन भोग नहीं चाहिए। मेरे महादेव साधारण सरल एक जल के लोटे से ही प्रसन्न हो जाते हैं और भक्तजन के खुशियों के भंडार भर देते हैं। उनके गले में वासुकी नाग है और वह भस्म रमाए हुए हैं और धरती पर डमरू बजाते हुए सावन के महीने में विचरण करते हैं। तो आप सभी को अपनी पूजा की थाली Shree Shivay नमस्तुभ्यम महामंत्र का जाप करते हुए तैयार कर लेनी है। श्री अर्थात मेरी माता रानी और सब शिवाय अर्थात मेरे महादेव, तो Shree Shivay कहकर आप महादेव और माता रानी दोनों को वंदन कर रहे होते हैं। ऐसी स्थिति में पूजा की थाली में आपको गोल बत्ती का घी का दीपक रखना है और घर के मटके से जल भर लेना है। तांबे का, पीतल का, कैसा भी जल हो, साफ स्वच्छ धोकर आप सुंदर अवस्था में उसे रख लीजिए। साथ ही माचिस इत्यादि अपने घर से ही लेकर जाए, साफ सुथरा अवस्था में घर के मंदिर में या महादेव के मंदिर में कहीं उपाय को कर लीजिएगा। आप सभी को इसके लिए दो फूल की आवश्यकता पड़ेगी। एक फूल तो सफ़ेद फूल है और एक फूल है लाल फूल, तो दोनों को अपनी पूजा में रख लीजिए। साथ के साथ दो बेलपत्र की भी आवश्यकता पड़ेगी। नई बेलपत्र न हो तो पुरानी बेलपत्र भी आप ले सकते हैं, अर्थात शिवलिंग पर चढ़ी हुई वह बेलपत्र साफ सुथरी अवस्था में हो, इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए। उसके बाद आप सभी को प्रभु का चिंतन नमन करते हुए सबसे पहले पूर्व या उत्तर दिशा की ओर अपना मुख कर लेना है। जल का लोटा संपूर्ण शिवलिंग पर समर्पित करें। गोल बत्ती का घी का दीपक लगाकर शिवलिंग की आरती करें। उसके बाद आपको उपाय करना शुरू करना है। जब भी पूजा आराधना करें तो प्रभु का चिंतन, अपनी मनोकामना जरूर से कहें ताकि आपकी मनोकामना महादेव तक जाए। सबसे पहले जो महादेव की माता अशोक सुंदरी हैं, छोटी पुत्री सबसे, उनके स्थान पर आपको सबसे पहले अपने हाथ की हथेली में एक बेलपत्र, सबसे पहले लाल फूल रखना है, फिर एक बेलपत्र रखनी है। आपको जो है इसे माता अशोक सुंदरी के स्थान पर समर्पित करना है। ऐसे समर्पित करें कि लाल फूल जो है बेलपत्र के ऊपर आए, जैसा मैंने स्क्रीन पर दिखा रखा है। अब बेलपत्र की जो डंडी है वह स्वतः ही नीचे की ओर हो जाएगी, जलाधारी की ओर, और बेलपत्र की तीनों पत्तियां ऊपर की ओर हो जाएंगी। अब यह प्रथम आपने बेलपत्र और लाल फूल समर्पित कर दिया, क्योंकि लाल फूल माता रानी से संबंध रखता है और यह मनोकामना पूर्ति में जाना जाता है। दूसरा सफ़ेद फूल और एक बेलपत्र की बारी आती है। आप सभी को विशेष तौर पर अपने हाथ में जो है विशेष रूप से लेना है एक सफ़ेद फूल और एक बेलपत्र। प्रक्रिया वही रहेगी, सबसे पहले नीचे आपको सफ़ेद फूल रखना है, ऊपर बेलपत्र रखना है। Shree Shivay नमस्तुभ्यम कहकर अपनी मनोकामना कहकर अपने हाथ से इस तरह से शिवलिंग पर समर्पित करें कि जो बेलपत्र की डंडी है वह नीचे की ओर अर्थात जलाधारी की ओर हो और तीनों पत्तियां जो है ऊपर की ओर रहे। हमेशा बढ़ते हुए क्रम में अर्थात ऊपर की ओर ही कोई कार्य किया जाता है। इसी तरह से फूल पत्तियां भी बढ़ती हैं, तो अद्भुत इसका कार्य कहा गया है। मैंने स्क्रीन पर दिखाया है कैसे इसे करना है।
तो इस तरह से आप सभी को विशेष तौर पर दो फूल, दो शिवन जो है विशेष तौर पर दो फूल और दो बेलपत्र वाला उपाय कर लेना है। लाल और सफ़ेद फूल की आवश्यकता पड़ेगी, कोई सा भी फूल ले सकते हैं, इच्छा आपकी है। अब आपको प्रणाम करना है, यहाँ पर अपनी मनोकामना कहनी है, रोग संकट संकट कष्ट पीड़ा मिट जाए, यह प्रार्थना करते हुए घर की ओर आ जाना है। तो आप सावन के महीने में यह नियम बना सकते हैं, नहीं तो किसी भी एक शुभ तिथि में आप कर लीजिएगा। दूसरा गुरुजी ने कहा है, जब भी आपने सुना भी होगा कई वीडियोस के माध्यम से या पिछले साल किया भी होगा, जब भी सावन का महीना आए तो प्रथम दिन जब रहे ना, तो आप सभी को अपनी मनोकामना की एक बेलपत्र, एक और एक जल का लोटा जरूर से शिवलिंग पर चढ़ाना है। गुरुजी कहते हैं जो भी भक्त सावन के महीने में एक बेलपत्र, एक जल का लोटा सावन के प्रथम दिन शुरू कर देता है शिवलिंग पर चढ़ाना, उसके भाग्य स्वतः ही प्रबल हो जाते हैं। इस महीने अगर महादेव को मना लिया जाए, रिझा लिया जाए, तो पूरे साल स्वतः ही सुख मिल जाता है। इस महीने विशेष तौर पर हरी सब्जी इत्यादि नहीं खाई जाती। दूध, दही, घी, शक्कर, शहद से महादेव का नियमित पंचामृत से अभिषेक किया जाता है। इस महीने उपाय के स्वरूप में आप अपने घर के नियमित रूप से मंदिर में या घर के ही शिवलिंग में नियमित रूप से नियम से जितना आपसे हो पाए पार्थिव शिवलिंग पूजा करने का प्रयत्न करें। माटी के शिवलिंग की महत्वता शास्त्रों में इतनी सुंदर कही गई है जिसका वर्णन करना पाना शब्दों में कठिन है। तो नियम बना लीजिए कि आप सभी को इस विशेष सावन के महीने में, जो कि अपने आप में अद्भुत है, व्रत कर पाए तो उत्तम है, न कर पाने की स्थिति में आप भाग्य की रेखाओं को प्रबल करने, जीवन में सब सुख प्राप्त करने के लिए इन कार्यों को जरूर से करें। जीवन संवर जाएगा, रोग कष्ट पीड़ा का निदान स्वतः ही होने लगेगा। जीवन में भाग्योदय करना है, संकट कष्ट पीड़ा का निदान करना है तो इस सावन के महीने का खूब लाभ उठाएं। तो इस तरह से यह जानकारी थी। वीडियो उपयोगी रही हो तो लाइक करें, शेयर करें, कोई भी प्रश्न हो पूछ लीजिएगा।